हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Smart Engineer पर।
मेरा नाम है राधे, मैं आज सर्वेइंग सब्जेक्ट से रिलेटेड Compass survey के ऊपर एक नया वीडियो लेकर के आया हूं। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में रहे Bell icon को जरूर प्रेस कर दीजिए कि ऐसे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। और फ्रेंड्स, अगर आपको इंजीनियरिंग फील्ड से और भी अपडेट चाहिए तो आप हमारे इंस्टाग्राम पेज के साथ ज्वाइन हो सकते हो, जिसका लिंक मैंने यहाँ पर नीचे मेंशन किया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं करते हैं तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो हमारा calculation of W C B from included angle.
फ्रेंड्स, आज के वीडियो की शुरुआत।
जी हाँ फ्रेंड्स, अब तक हमने पढ़ चुके हैं हमारे जो भी प्रीवियस वीडियो गई थी कि Calculation of included angle. जी हाँ, कैलकुलेशन किसका करना रहता था, included angle का, किसकी मदद से, तो w c b की मदद से। लेकिन फ्रेंड्स, आज क्या काम करना है कि calculation of W C B from included angle. जी हाँ, आज हम निकालेंगे w c b को किसकी मदद से, included angle की मदद से। तो फ्रेंड्स आइए देखते हैं यहाँ पर क्या कहता है इसका पहला रूल। जी हाँ, रूल नंबर वन, या रूल नंबर वन क्या कहता है कि if at one point W C B of first line and included angle between two lines is given, the W C B of second line can be obtained as under। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर कह रहा है कि यहाँ पर हम कि if at one point, मतलब कोई एक पॉइंट पर, यानी जो पॉइंट हमारा O है उसके आधार पर हम W C B first line and included angle, मतलब फ्रेंड्स यहाँ पर हम क्या काम करेंगे कि हमें अगर w c b निकालना हो तो किसकी मदद से निकालेंगे, हमारी पहली फर्स्ट लाइन। जी हमारी फर्स्ट लाइन कौन सी बनेगी, ए, और इसके बाद दूसरे का क्या आएगा हमारा included angle. तो यहीं पर यहाँ पर यही बताया है, आप देख सकते हो W C B of second line is equal to W C B of first line plus included angle. मतलब फ्रेंड्स, मेरे पास जो रहेगा W C B of first line और मैं included angle को ऐड कर दूंगा तो मेरा ये पूरी रीडिंग, जी हाँ, ये मेरी पूरी रीडिंग जिसे मैं कहूंगा मेरी सेकेंड w c b line जो है वो मैं निकाल लूंगा। तो फ्रेंड्स आगे क्या कहता है, if was of second line is more than three sixty। जी हाँ फ्रेंड्स, मतलब अगर हमारा जो w c b का है वह हमारी सेकंड लाइन का तीन सौ साठ से ज्यादा है, तीन सौ साठ डिग्री से ज्यादा है, तो हम क्या काम करेंगे फ्रेंड्स, सबस्टेंट it from तीन सौ साठ यानी थ्री हंड्रेड सिक्सटी हम माइनस कर देंगे। मतलब फ्रेंड्स क्या कह रहा है कि हमारी कभी कभी रीडिंग पूरा पूरा सर्कल घूम जाती है और फिर इसके बाद कहीं आती है, जैसे कि सपोज that हमारा तीन सौ साठ आया, तीन सौ अस्सी आया, तीन सौ समथिंग लाइक चार सौ बीस आया, तो ऐसे कुछ रीडिंग। मतलब आपको तो लगता होगा हमेशा तीन सौ साठ ही रीडिंग आता है। जी हाँ फ्रेंड्स, आपके हिसाब से तो सही है कि आप तीन सौ साठ समझ रहे हो कि यहाँ से हम नॉर्थ की सापेक्ष में गए और नॉर्थ पर आके खत्म किए तो तीन सौ साठ होता है। लेकिन फ्रेंड्स हम कभी कभी रीडिंग लेते हैं। जी हाँ, आप आगे कभी भी सर्वे करोगे तो आप याद रखिएगा कि कभी कभी तीन सौ साठ से भी रीडिंग आगे जा सकती है। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर आगे बात करते हैं अगर हमारा तीन सौ साठ से ज्यादा चला जाए तो हम तीन सौ साठ डिग्री उसमें माइनस कर देंगे, जिससे हमारी एक्चुअल रीडिंग जो रहेगी वो हमें मिल जाएगी, यानी सेकंड w c b reading. जी हाँ, w c b of second line हमें मिल जाएगी। किस तरह से फ्रेंड्स, मान लेते हैं अगर हमारा चार सौ बीस आया, जी हाँ चार सौ बीस आया तो मेरा तो मैं क्या काम करूंगा कि चार सौ बीस माइनस तीन सौ साठ कितना आ रहा है फ्रेंड्स, साठ डिग्री, मतलब मेरा साठ डिग्री रीडिंग मुझे w c b मतलब मिल जाएगा मेरी सेकेंड लाइन का। कुछ इस तरह से फ्रेंड्स इसे भी निकाल सकते हैं। और फ्रेंड्स आगे क्या कहता है, यहाँ पर समझाया है फिगर के माध्यम से, जी हाँ, जो मैंने आपको करके दिखाया है कि W C B of O B, जी हाँ यहाँ पर ओ और बी ये रहा, इसका हमें निकालना है सेकंड लाइन का। तो उसके लिए हम क्या काम करेंगे कि W C B of O A मतलब हमारी first line plus included angle. तो जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने पैंतालीस प्लस अस्सी कर दिया तो हमारा क्या आ गया एक सौ पच्चीस, कुछ इस तरह से। और फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा दूसरा रूल क्या कहता है कि if traversing is done in clockwise direction. जी हाँ फ्रेंड्स, अगर हम ट्रावर्स जो रहेगा हमारा वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर हम बनाते हैं, जी हाँ मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था, जी हाँ हमारा ट्रावर्स अगर हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में गए हैं किस तरह से, मैं आपको समझा दूं हमारा ट्रावर्स क्या होता है। पहले तो अगर हमारे इस वीडियो पार्ट में हो तो हम यहाँ से चालू किए, जी हाँ हम चालू कहाँ से कर रहे हैं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इधर गए, फिर इसके बाद इधर गए हमारा दूसरा स्टेशन, फिर तीसरा, फिर इधर आएंगे, जी हाँ फिर इसके बाद इधर जाएंगे, फिर इसके बाद यहाँ पर आकर के एंड कर देंगे, मतलब कुछ क्लोज टावर बनाएंगे इस तरह से। तो गए किस तरह से फ्रेंड्स, मतलब हम गए इस तरह से, मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन, जी हाँ मैं उल्टा नहीं गया। तो इसके लिए क्या रूल कह रहा है यहाँ पर, यहाँ पर कह रहा है कि fore bearing is equal to back bearing minus interior angle. जी हाँ यहाँ पर हमारा इंटीरियर एंगल मतलब यही included angle को ही कहते हैं इंटीरियर एंगल। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या कह रहा है कि फोर बेरिंग अगर मुझे चाहिए, जी हाँ इसका अगर फोर बेरिंग जो भी हमारे लाइन का है उसको मैं क्या काम करूंगा, back bearing minus included angle, मतलब मेरा बैक बेरिंग कौन सा हो जाएगा, ये मेरा ओबी लाइन। जी हाँ अगर मैं देखूं मेरे ट्रावर्स की मदद से, जी हाँ कुछ मैं इस फिगर को दोनों को साथ में रखूं, ये मेरी जा रही सामने, मतलब मैंने यहाँ से टावर स्टार्ट किया क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो ये मेरा हो जाएगा फोर बेरिंग और मेरा उल्टा लाइन हो जाएगा बैक बेरिंग। तो फ्रेंड्स यहाँ पर वही कह रहा है कि back bearing minus interior angle, मतलब मेरा बैक बेरिंग एक सौ पच्चीस है और मैं माइनस कर दूंगा अस्सी को तो कितना मिल जाएगा पैंतालीस यानी पिस्तालीस। तो कुछ इस तरह से फ्रेंड्स इसे भी हम निकाल सकते हैं। और फ्रेंड्स आगे क्या कह रहा है कि if interior angle greater than back bearing, अगर हमारा इंटीरियर एंगल, जी हाँ जो हमारा बीच वाला एंगल है वही हमारा अगर बैक बेरिंग से बड़ा हो तो क्या करना है यहाँ पर fore bearing is equal to back bearing plus तीन सौ साठ माइनस इंटीरियर एंगल। जी हाँ फ्रेंड्स कुछ इस तरह से हम कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा आता है तीसरा रूल। जी हाँ तीसरा रूल क्या कहता है मैं आपको बता दूं कि if traversing is done in anti clockwise direction. जी हाँ फ्रेंड्स जब हम ट्रावर्सिंग को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लेते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने जब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मैं इधर से लेना चालू करूंगा, जी हाँ मैं अपने ट्रावर्सिंग को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जब लूंगा तो ये मेरा फोर बेरिंग हो जाएगा। जी हाँ और ये हो जाएगा मेरा बैक बेरिंग। पहले के लिए जब हम क्लॉकवाइज लेते तो क्या हो गया था हमारा, ये हमारा फोर बेरिंग हो गया था और ये हमारा बैक बेरिंग हो गया था। तो फ्रेंड्स इसमें उल्टा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसमें क्या कहता है कि fore bearing is equal to back bearing plus interior angle. जी हाँ फ्रेंड्स, हमारा ये फोर बेरिंग बन गया। तो फ्रेंड्स अगर हमें इसका रीडिंग चाहिए तो हम किस तरह से निकाल लेंगे फोर बेरिंग का, तो back bearing plus interior angle. तो फ्रेंड्स हमारा क्या हो जाएगा, बैक बेरिंग है और इंटीरियर एंगल यानी हमारा जो बीच में का रहेगा ये एंगल ये, जी हाँ फ्रेंड्स इंटीरियर एंगल ये हम ले लिया, इन दोनों को प्लस कर दिए तो हमारा पूरा फोर बेरिंग एंगल हमें मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स इसके बाद आगे क्या कहता है, आगे मैं आपको बता दूं कि if fore bearing greater than three sixty मतलब तीन सौ साठ डिग्री से हमारा फोर बेरिंग बड़ा हो तो हम क्या काम करेंगे कि then से सब्सट्रैक्ट तीन सौ साठ फ्रॉम it. जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर हम क्या करेंगे, सब्सट्रैक्ट क्या करेंगे थ्री सिक्सटी किसमें से, हमारी जो वैल्यू रहेगी आई होगी वो, जैसे कि हमारी value I something like that, मैं आपको बता दूं कि हमारी वैल्यू आई पाँच सौ चालीस आई या फिर पाँच सौ साठ आई, तो मैं उसमें क्या काम करूंगा मैं आपको बता दूं, मैं यहाँ पर कैल्सी का यूज कर लेता हूँ। मान लेते हैं मेरा पाँच सौ साठ वैल्यू आया और मैं माइनस कर देता हूँ कितना, यहाँ पर तीन सौ साठ डिग्री। जी हाँ फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मेरा कितना आ गया दो सौ डिग्री। इसका यूज करके आसानी पूर्वक हम w c b निकाल सकते हैं included angle की मदद से। तो फ्रेंड्स I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मैंने आज का वीडियो छोटा ही रखा है, क्यों? क्योंकि इसके बाद मैं चालू करूंगा अपना नया टॉपिक, आप उसको भी जरूर अटेंड कीजिए। जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, उसका नाम है फ्रेंड्स मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन। जी हाँ फ्रेंड्स, आप उस वीडियो को जरूर आप अटेंड कीजिए। और फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको कैसा लगा एक लाइक के माध्यम से मुझे जरूर बताइएगा। और फ्रेंड्स इसके रिलेटेड कोई भी डाउट उत्पन्न होता हो या फिर निकलता हो तो आप मुझे जरूर कमेंट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आपने देखा, इसके लिए thank you so much for watching my video. Friends मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and good bye.